मांजी से आप यह सकते हैं इतना बड़ा पत्थर उन्होंने एक कुलाड़ी मार कर तोड़ दिया तो बाहू वाली तो वाच्छोडी सी बाव देखिए हम देशी चैनल जाए क्योंकि इंडियान चैनल तो आदे से जादो गोधी मीडे हो चुके हैं क्या स्टेटी को मैं अभी मिव और पहलवान को शमर्थन देने हाई क्या चीज यहां पर कैसे चल रहे हैं महीला पहलवान क्या रोप लगा रही है और एक पोस्टर हाथ में लेकर आई है जिस पर लिखा हुआ है दूर्गा काली लक्षमी बाई इंद्रा की बेटी हूँ मुझे कमजोर ना मानो इस पर क्या कहना चाहेंगी संधित देखे मैं लिखा है दूर्गा काली लक्षमी बाई इंद्रा मैं बेटी हूँ कमजोर ना मा देखिए सारी बेटियां बैठी हैं धरने पर बैठी है बजरंग बैठी है साक्षी बैठी है संगीता बैठी है विनेश बैठी है सबकी बात नहीं सुनी चारी है पांच बड़े-बड़े ओलम्पियन बैठी है जो हमारे पज़त जीत के लाते हैं सोना देश के लाते हैं इत चुर्ण कर दोसरे देष की राजधानी बाइश यह सिर्फ नहीं कर सकते हैं दूसरे देश मेर्ज जाकर सबसे ओपर तिरंगा उते हैं और सिर्फ एक ही लाश्टे गान चल रहा होता है जन्गर्ण में हमारे चल रहा होता है कितनी खुश्री होती है और आज वो पहलवान जो हमारे नाम इतना हमारे सिर्ण उच्छा कर देते हैं हम चादी चौड़ी करके दूसरे देश में जाते हैं बाई हिंदुस्तान ही आरे ह अच्छा लगता है कि जब हमारे देश के लोग सोना चीत के तिम्हा पे भी हमारे एक अलगी बात होती है आज वही पहलवान आज सड़क पर बैठे कौन जिम्मेदार है कौन बात कर रहा है कि फुटपार्ट पर बैठे कौन जिम्मेदार है कि पहलवानों को पोटो सेशन करवाते हैं लेकिन आज इनके आशू बिल्कुल भी दिखाई ने दे रहे हैं देखिए जब प्रधान जब नेशनल मैडल आता है अब उनको तो क्या करना है उनको तो इस छोर से उस छोर ना अपने कभी गबार जहां पहले ही पहलवान मैडल जीद कर आया होता है और इजद बढ़ जाती है उनको तो पहलवान इजद दे रहा पताने मन की मार करने तुल मुट है उन्हों की नहीं सुन रहे हैं जैसा नहीं की रहे हैं जैसे भून की प्लेटि कई जो Grund शलगाँ खंध नहीं लेकिन चैकिन जिसान यो छलगा भून को बचने होती है तब देश की जो स्थिति खराब तब नहीं होती है जब पहलवान फुटपाथ पर सो रहा होता है इससे चवी खराब नहीं होती है क्या देश की सरकार को सोचना चाहिए क्या कर रहे है और आगे देखना चाहिए पारबाट जिस तरीका से आरोब लग रहे हैं बीजेबी पर पर बोला जारें कि जवाब देई नहीं आरे हैं कुछ भिय ने आरहे हैं मेंन चीज यह है कि हमारी महीला पहलवान यहाँ पर बैटे और यह भी बोला जारें कि इतने साल से पहले शिकायत क्यों ने दर्ज तब हख की माँ वे था हैं तब हटकी करके घुम्राई लिए था हैं तब कौंपटिशं की त्यारी करने चेलें पर हग की लड़ाई करके इलो जाएंगे है इसी ह्पीरिक जाये शाहर मखीने आप ऐसे नहीं जाएंगे चोटी मोटी बातों से नहीं भटकने वाले पहलवान है जानते हैं कौन सा दाव लगाना है सब जानते हैं और सिदे से त्यारों लगाए जारे एक ही खाड़ा एक ही परिवार के घिलाड़ी है इसके ओपर क्या कहा चाहिए देखे हरियारा को मेडल वक्तरी अगया है माना कि अलग राज जी से बहुआ है मनिःपूर काफी मीरा बॉइचानू जी यह वह से हिने वाकि देश से निकलते हर्याना में आर्याना के निकल रहे हैं और किस देश से निका लाएंगे कोई पतानी क्या उठागे अब अब हम सरकार की धरा तोड़ी नहीं पता नहीं है लेकिन फिर भी उठा के लिए ऐसे हम लेकिन बैयान बाजी शुरू हो गए इन पर ही उल्टे आरोप लगने शुरू गए यह कहा है इन्हों ने आरोप लगाया सारी चीज़े की अब इन्हीं को ऐसे चीज़े बोली जा रही है इन्हीं को तोड़ने की कोशिश की जा रही है धंकिया मिल रही है यह कहां तक चलेंगी देगे आज पहलवानों ने बताया है कि हमारी जान को खत्रा है कुछ पता नहीं है पहलवान अपनी जान की बाजी लगा कर बैठे हैं जंतर मंतर पे सलाम है उनको की अपने हक उस ओलंपियन मैडल को जो देश के लिए दूसरे देश में जाकर सोना लेकर आते हैं बहुत बड़ी बात है और पुटबात पे सोरे देश जान के लिए खत्रा है उनकी जान को खत्रा है नहीं देश को खत्रा है समसर्केंद्रे सरकार को समझना होगा उनकी जान बहुत हमा जब ऑलम्पियन मेडल है तो अभी तक उनके दाओं का कोई बराबर का निया उनकी ताकत का कोई बराबर में नहीं है जिस तरीके से प्रकारवाई हो पाई आपको लगता है देखिए देखिए बड़े से पड़े पथर पेपी अगर बार-बार कुलाडी मांगों गोंगे मां विदेशी चैनल रहते हैं क्योंकि इंडेन चैनल तो आदे से जादे मीड़े हो चुके हैं क्या स्टेटी को मैं अभी सेवन्थ क्लास नहीं हूं जिस तरह कि भावुक होते हुए पहलवान दिखें उसने पूरी जो जनता है भारत की सबको जिंजोड कर रखा है हर को इसी पर बोल रहा है कि इतना कमजोर होने की जुरत ने क्या लग रहा है कि जो भारत की जनता अगर पूरी सामने आएगी समर्थन देने तो फिर तो जुकना ही पड़ेगा ना कोई भी सामने देखें जनता पहलवानों के साथ है जैसे हमारी साक्षी जी रोहीं थी बहुत भाव पांदी जी के साथ वी ती चाफी सारी घीजा मैं कल प्रियंका गांधी जी आएंथी बहुत बार विब्ल्च आ है लेकिन बीजेपि से नहीं भी पाएगी प्रेंग प्रेंगाभी में इतनी हिम्मत भी नहीं है कि वह हैं पहलवानों के सामने खड़ेगा आख मिलाने की हिम दम भी नहीं है इतना कि पहलवानों के सामने आके खड़े हो जाएं जी सर आप से जानना चाहेंगे जिस तरीके सभी जो चीज़े हो रही हैं बार बार आरोप प्रत्यारोप कब शुरू हो गया पहले सिफ पहलवान आरोप लगा रहे थे सारी चीज़े बोली जा रही थे पहले सीता आता है और कृष्ण से पहले राधा आती है आज वाँ बेटियों को रोना पड़ रहा है शर्म आती है मुझे कि उस इंदुस्तान में आज मैं अपनी बेटी को अपनी गोदी में लेकर आया हूँ अपने साथ लेकर आया हूँ मैं औलाद वाला हूँ मेरी हूँ मैंने दो बेटियों को जर्म दिया मैंने की किलकारी मेरे आगन में गूंजी है मैंने के दर्द को समझता हूँ लेकिन जिनके औलाद ही नहीं हूई होगी वह बेटियों के दर्द को क्या जानेंगे क्या समदेंगे इसलिए मैं कहता हूँ कि बेटियों को कभी सत्ता नहीं देनी चाहिए बे आख्याशी का नंबर है विनिशा का ??? मैं आज अपनी बेटी को होसला देने आया हूँ क्या मैं तब जनतर मंतर पे आऊंगा जब इसकी बारी आजाएगी मुझे इसकी बारी का इंतजार करना चाहिए या आज लड़ना चाहिए आज लड़ना चाहिए मुझे ये बेटियों की लड़ाई है कलेंडर में देविया पूजने वाले हिंदुस्तान के लोगा, कलेंडर में आरती उतारने वाले हिंदुसतान के लोगा, आज जिन्दा देवियारो रो रही हैं। दाओं पर है बेटियों का ये जम इज़त और आबरू के लुटेरों को बचाने के लिए एक अकेला सब पर भारी उसके पीछे खड़ा हुआ शर्म आती है एक अकेला सब पर भारी तब आते हैं यहां पर आतें ललकारते हाथ मेनिक्षा अ सब्सक्राय कि आ कि Now. इस आथ में रुमार लेकर आते हैं और बेटियों के आउंक के आउसु पोस्ट है सुनो तुम्हारा बाप तुम्हारा प्रदानमंत्री बैटा है बेटा रोने नहीं देगा पूरा देस आपके कदमों में आ जाता मौधी जी पूरा देस आपके कदमों के आपने बेटियों की सुनी लेकिन अपसौस ना तो आप बीबी के हुए बेटी तो आपके घर में आई नहीं ने यह नहीं कहा जाट की बेटी जीत गई किसी नहीं कहा हर्याना के बेटी जीत गई किसी नहीं कही मांगे राम की छोरी जीत गई सबने कहा भारत की छोरी जीती है आज भारत की छोरी जंतर मंतर पर बैठी रो रही है और आज क्या कहा जा रहा है हर्याना वाले आए एक जब आपके साथ सो लड़किया जाएंगी पूरे राजी की बेटी जाएंगी तब मुकदमा दर्ज होगा मैं नमन करता हूँ Chief Justice चंचूर साहब को इतनी काली या धेरी रात थी कि बोलना मुश्किल था इतने जुल्म का सासन इतनी ताना साही थी कि आवाज निकालते हैं EDCBI और जेल का सीख जाता मैं नमन करता हूँ और धुआ करता हूँ कि उस ने के मंदर में बैठे देवता को भगवान लंबी उमर दे ताकि हम इन ताना साहों से लड़ सके उनकी उमर लंबी होनी चाहिए उस देवता की उमर लंबी होनी चाहिए आज ओलंपियन है कौन नहीं जानता है नहीं साथ दिन आसुब आने के बाद F.I.R. दरजुए राम जाने कितने दिन और रोने पड़ेंगे कि एक कायर गिरफतार होगा राम जाने कितने और दिन रोने पड़ेंगे जाहिर तोर पर देखे ये जोड और गडित का सवाल चल रहा है 24 का चुनाव सामने है एक आदमी बहुत ताकत वर है पांचे बार इनके दल से जीता हुआ है पांचे जिलों में उसका प्रभाव है गिंती की सीटे है मैं चुनावती देता हूँ योगी बाबा को चुनावत यह लकारता हूँ आप तो कह रहें थैं बाहू बलियों को मिट्टी में मिला देंगे यह कॉन है बनातकरों का बलादकार करने वाला कॉन था वह भी टाकूर है शेंगर भी ठाकुर था यह क्या चल रहा है कैसी ठाकुराई चल रही है गोली चलेगी गाड़ी पल्टेगी तो कुछ कुछ उने हुए लोगों की लेकिन ठाकुराई जिन्दा बात क्योंकि सहिं आप है को तवा लब डर का है का क्या चल रहा है इंदुस्तान में मैं अब बात वी आप कई बार बुल्डोजर चला देते हों अब तो आपका बुल्डोजर आग भी उगलने लगा जियंदा जला यहां को expect नहीं होगे अपराधी अपराधि भी होता है ना अपराधी की जाते होती है न धरम होता है वहार कार कानून होता है उसे सब को सजा होनी चाहिए क्यों आज इसमें देखते हो कि मेरी जाती का है इसे बचा लो हात रस में तलित बेटी की लास कुछीन के आदी रात को आप सबने पेट्रोल छिड़क के जला दिया था उसकी माने आखरी दर्शन भी नहीं किया था आज ये रोती हुई बेटिया इनकी मा इनके बच्चे इनके बाप यहां बेटे हुए आज फिर आशुओं का कत्रा है मैंने एक लाइन लिखी थी कि अनपड़ अनपड़ राजा की देखो जूटी सान अनपड़ राजा की देखो जूटी सान पुल्वामा में जवान गाजीपूर में किसान जन्तर मंतर पर पहलवान सब परेसान सब हैरान किसलिए किसान भी दुखी पहलवान भी दुखी जवान भी दुखी किसलिए मोधी जिक किसलिए सिर्फ अड़ानी अंबानी को खुश करने के लिए आपने प्रदानमंत्री की सपत ली थी क्या आपने तो कहा था कसम मुझे माटी की में देश नहीं जुकने दूगा यह देश जुका हुआ बेटा है बेटी आशू में तरहे मोधी जी ले आओ और और पोच दो इनके आशू आप तो वहां जाते हो प्रियाग राज में से फोटे सेशन किया था आज बेटी आरोरी उनका मूद होने क्यों नहीं आ रहे हो इसी सवाल पर खतम करेंगे यहीं पर जो इनका कहना है कि बार बार ये लोग यहीं बोल रहे हैं कि जो बीजेपी है उनकी तरफ से कोई जवाब देए क्यों नहीं आ रही है भावुक होते हुए इन बेटियों को भावुक देखकर खुच सब की आखे नम हो जा रही है जंता लाइव आप तक जंता के मुद्धे पहुचाता रहेगा बने रहे हमारे साथ शुक्रिया